हेलो दोस्तों, मैं Ankit Singh आप सभी लोगों का WisdomHub Study पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो सीरीज़ में हम बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ों को देखते हैं और ये खासकर हमारे यूपीएससी 2021 के एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसमें हम करंट अफेयर के साथ साथ स्टैटिक पोर्शन जो होते हैं उसको भी अच्छे तरीके से यहाँ पर डिस्कस करते हैं। ये वीडियो आप लोगों को प्रतिदिन सुबह 7 बजे स्ट्रीमिंग के माध्यम से मेरे YouTube channel WisdomHub Study पर उपलब्ध करा दी जाती है। ये जो वीडियोज़ है आप लोगों को यूपीएससी के अलावा CDS, R R R B, railway, I B P S, M P P S C, state P S C, M P P S C, C G L, इन सभी एग्ज़ाम में ये ज़्यादा हेल्पफुल करेगा। I hope, मुझे उम्मीद है कि ये वीडियोस आप लोगों को पसंद तो आएगा, साथ में इसे आप अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करिएगा। तो चलिए दोस्तों, अब हम शुरू करते हैं हमारा ये लेक्चर। तो इसमें सबसे पहले तो हम उन क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेते हैं जो कि हमने प्रीवियस लेक्चर में देखे थे। तो पहला प्रश्न था कल के लेक्चर में कि पाइथन 5 किस देश द्वारा निर्मित मिसाइल सिस्टम है तथा इसे बनाने वाली कंपनी का नाम क्या है। तो ये इजराइल देश के द्वारा निर्मित मिसाइल सिस्टम है और बनाने वाली कंपनी का नाम राफेल एडवांस डिफेंस सिस्टम है। दूसरा क्वेश्चन है, पाइथन 5 की गति कितनी मैक है। तो पाइथन 5 की जो गति है वो 4 मैक है। और मैक जो है एक यूनिट होता है जो कि हवा में जो भी हमारे फाइटर प्लेन उड़ते हैं उनकी स्पीड को बता, बतलाता है। M S C S four one four zero seven किस्म की सोयाबीन की फसल को फ्लावरिंग होने में औसतन कितने दिन का समय लगता है? तो 43 दिन का समय लगता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, एस डी आर एफ का गठन कौन से वित्त आयोग की सिफारिशों के आधार पर किया गया था? तो ये 13वें वित्त आयोग की सिफारिशों के आधार पर किया गया था। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा सी ए जी का गठन किया गया? तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 148 के तहत इसका गठन किया गया। मुझे बहुत अच्छा लगा दोस्तों जब आप लोगों ने इसके जवाब दिए, जिसमें से गगन जी ने जवाब दिया है और नीलेश जी ने भी इसका जवाब देने की कोशिश की है। तो मुझे बहुत अच्छा लगा और मुझे मोटिवेशन मिलता है जब आप लोग इनके सारे क्वेश्चंस के जवाब देने की कोशिश करते हैं। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं हमारा आज का लेक्चर। तो आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण तीन टॉपिक के ऊपर डिस्कस करेंगे, जिसमें से पहला टॉपिक रहेगा ऑपरेशन समुद्र सेतु पार्ट 2 या 2.0 कह सकते हैं, क्रय प्रबंधन सूचकांक, और तीसरा रहेगा प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। इन तीन टॉपिक के ऊपर हम एक एक करके समझने की कोशिश करेंगे और देखने की कोशिश करेंगे कि आज वर्तमान में इनकी क्या स्टेटस है इन तीनों स्कीम को लेकर के और कुछ योजनाओं को लेकर के। देखिए, जो पहला है यहाँ के, भारतीय नौसेना ने क्या किया था कि जब प्रारंभ में जब लॉकडाउन लगा था पिछले वर्ष 2020 में, तो बहुत सारे देश के लोग नागरिक थे जो कि दूसरे देशों में फंस गए थे, तो उन लोगों को लाने के लिए काम किया था भारतीय नौसेना ने।
और उसी में ये जो प्रोग्राम चलाया गया था उसी प्रोग्राम का ये एक हिस्सा था और उसके माध्यम से जिस प्रकार से लोगों को पिछले वर्ष भारत लेकर के आया गया था तो उसे नाम दिया गया था ऑपरेशन समुद्र सेतु सामान्य नाम। लेकिन इस बार इसको इसमें टू एट कर दिया गया। तो इसका यूज़ क्या किया गया इस बार? तो हम देख रहे हैं कि जब लॉकडाउन लगा था भारत में और जब सेकेंड वेव आई थी तो भारत देश में बहुत ज़्यादा कमी आ गई थी ऑक्सीजन की। तो ऑपरेशन समुद्र सेतु के माध्यम से जो ऑक्सीजन के भारी भारी कंटेनर्स थे उन शिपमेंट को लाने की जो शुरुआत की गई थी, तो उसी ऑपरेशन को यहाँ पर ऑपरेशन समुद्र सेतु कहा गया था। और जो ऑपरेशन समुद्र सेतु है वह पहला वाला जो पार्ट था उसको मई 2020 में लॉन्च किया गया था। ठीक है, चलिए अब जो ऑपरेशन समुद्र सेतु सेकेंड है, इस ऑपरेशन के हिस्से के रूप में सात भारतीय नौसेना जहाज़ों को इसमें शामिल किया गया था। तो उनके नाम थे यहाँ पर कोलकाता, कोची, तलवार, टाबर, त्रिकंड, जलाश्व और ऐरावत को विभिन्न देशों में लिक्विड ऑक्सीजन और मेडिकल इक्विपमेंट्स, मेडिकल की चीज़ों को लाने के लिए भेजा गया था इसे। और ये ऑक्सीजन फील्ड क्रायोजेनिक कंटेनर्स और संबंधित मेडिकल इक्विपमेंट शिपमेंट के रूप में भारत लाने के लिए इसको रखा गया था। दो जहाज़ आईएनएस कोलकाता, आईएनएस तलवार और मुंबई के लिए 40 टन तरल ऑक्सीजन लाने वाली मनासा और बहरीन के बंदरगाहों में प्रवेश करा करके इसे भारत में लेकर के आया गया। इसके साथ साथ यहाँ पर आईएनएस जलाश्व और आईएनएस ऐरावत भी ऐसे जो जलयान थे इनको भी बहुत ज़्यादा उपयोग अच्छे तरीके से करके बैंकॉक और सिंगापुर के वाले रास्ते जो है वहाँ से इसको भारत में लेकर के आया गया था। तो ये एक बहुत अच्छा यहाँ पर परिणाम सामने आया। फिर भारत में धीरे धीरे जब इन सभी शिपों के द्वारा जब भारत में ऑक्सीजन की आपूर्ति होने लग गई, आ गई, तो हम देखेंगे कि जो भी इंडिया में ऑक्सीजन की कमी थी वो धीरे धीरे यहाँ पर उसकी आपूर्ति होने लगी भारत के अन्य भागों में भी। ऑपरेशन समुद्र सेतु की अगर हम बात करें तो ऑपरेशन समुद्र सेतु वंदे भारत मिशन के तहत लॉन्च किया गया था। कोरोना काल के मद्देनज़र जो भी हमारी प्रॉब्लम्स थी, जो देश में दूसरे देशों में फंसे हुए भारतीय नागरिक थे, भारत में आना चाहते थे, उनको लाने के लिए ये प्रोग्राम स्टार्ट किया गया था, जिसका एक सिंक्रोनम यूज़ किया गया था, एक्रोनिम्स वी बी एम, मतलब वंदे भारत मिशन। देखिए, एक चीज़ मैं और आपको बता दूं कि अभी तक का यह जो प्रोग्राम था ये उनमें से सबसे बड़ा प्रोग्राम था जिसके माध्यम से लोगों को लाया गया था। 1990 में एक एयरलिफ्ट करके रेस्क्यू किया गया था, जिसमें से एक लाख सतहत्तर हज़ार लोगों को भारत में लाने का काम किया गया था। तो ये आंकड़ा जो है ना, इस आंकड़े को भी वंदे भारत मिशन ने क्रॉस कर दिया। मिशन में भारतीय नौसेना के पोत, जलाश्व, ऐरावत, शार्दुल और मगर ने इसमें भाग लिया था। कोविड नाइन्टीन के प्रसार के बीच में क्या हुआ था कि हमारे जितने भी पड़ोसी देश है आसपास के जल मार्ग से जुड़े हुए, उनमें लगभग चालीस हज़ार भारतीय नौसेना मतलब नागरिकों को सफलतापूर्वक भारत भेजा गया था नौसेना के माध्यम से। भारतीय नौसेना ने इससे पहले आ, कुछ अन्य ऑपरेशंस भी किए हैं। उनमें से 2006 में बेरूत में ऑपरेशन सुकून किया था, जिसके माध्यम से अनेकों भारतीयों को बेरूत से भारत लेकर के आया गया था। फिर 2015 में ऑपरेशन राहत किया गया था, जो कि यमन में किया गया था। यहाँ से भी उस देश में फंसे नागरिकों को, भारतीय नागरिकों को भारत लाने का प्रयास किया, सफल प्रयास किया गया था। देखिए, अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है क्रय प्रबंधक सूचकांक, मतलब ठीक है। तो यहाँ पर हमें समझना होगा कि ये जो टर्मिनोलॉजी है, ये टर्मिनोलॉजी यूज़ की जाती है इकोनॉमिक्स में। तो I H S market India द्वारा जारी क्रय प्रबंधक सूचकांक, ये जो सूचकांक है ये अप्रैल महीने में 55.5 अंक पर पहुँच गया था, जबकि मार्च में ये 55.4 के मुकाबले थोड़ा सा इसने सुधार किया। मतलब ये जितना अच्छा रहेगा, माना जाएगा कि मार्केट उतना ही अच्छे तरीके से फ्लो कर रहा है, मार्केट में जो पैसा है, मनी है, उसकी तरलता, लिक्विडिटी आराम से बनी हुई है। यह एक सर्वेक्षण आधारित प्रणाली है जिसमें उत्तरदाताओं से, से पिछले माह की तुलना में प्रमुख व्यावसायिक जो चर होते हैं, वेरिएबल्स होते हैं, उन वेरिएबल्स के लिए जो भी यहाँ पर बदलाव हो सकता है, उन बदलाव के जो भी यहाँ पे पैरामीटर्स होते हैं, उन पैरामीटर के आधार पर कुछ आंकड़े निकाले जाते हैं और देखा जाता है कि मार्केट में किस प्रकार की गतिविधि चल रही है। पीएमआई का उद्देश्य कंपनी के निर्णय निर्माताओं, विश्लेषकों और निवेशकों को वर्तमान और भविष्य की व्यावसायिक स्थिति के बारे में जानकारी प्रदान कराना होता है। उसके माध्यम से सारा डेटा एनालिसिस किया जाता है और फिर मार्केट में जो रिस्क एनालिसिस है वो करके देखा जाता है कि मार्केट में कितना लिक्विड प्रोवाइड कराया जाएगा तो वह किस प्रकार से रन करेगी। फिर पीएमआई की गणना विनिर्माण और सेवा क्षेत्रों हेतु अलग-अलग तरीके से किया जाता है। मतलब इससे ये समझ सकते हैं कि जो प्रोडक्शन होता है, मैन्युफैक्चरिंग जो इंडस्ट्री है, सेक्टर्स है, उनमें क्या किस तरीके से एक्टिविटीज़ हो रही है इकोनॉमी की, और जो सर्विसेज है, जो सेवा है, उसमें किस प्रकार की एक्टिविटी हो रही है, दोनों को यहाँ पर सेपरेट किया जाता है, अलग-अलग किया जाता है। उसके बाद दोनों के अलग-अलग आंकड़ों को लेकर के ये जो इंडेक्स है ये बनाया जाता है। पीएमआई को 0 से 100 तक के सूचकांक में माना जा, मापा जाता है इसको। यहाँ पर 50 से ऊपर का आंकड़ा व्यावसायिक गतिविधि में विस्तार या विकास को दर्शाता है, जबकि 50 का मतलब किसी भी प्रकार का परिवर्तन न होने की स्थिति को दर्शाता है। यहाँ पर अगर हम बात करें पिछले महीने की, तो पिछले महीने का जो पीएमआई था वो चालू महीने के पीएमआई से अधिक था। तो यह अर्थव्यवस्था में संकुचित मतलब यहाँ पर कॉन्ट्रैक्टिंग होने की स्थिति को बताता है ये।
यह आमतौर पर पीएमआई को हर माह की शुरुआत में जारी किया जाता है, इसलिए यह आर्थिक गतिविधि का एक अच्छा एवं प्रमुख संकेत माना जाता है। मतलब ये जो इंडेक्स है, ये जो आंकड़े हैं, ये किसी भी महीने के पहले वीक में इसको दर्शा दिया जाता है मार्केट के रूप में, मार्केट के जो भी एनालिसिस करता होते हैं उन सभी के समक्ष। आईएचएस मार्केट द्वारा विश्व भर में 40 से अधिक अर्थव्यवस्थाओं हेतु पीएमआई का संकल्प जो है, ये जो आंकड़े हैं इनका संकलन किया जाता है। और आईएचएस मार्केट विश्व भर के अर्थव्यवस्थाओं के प्रमुख उद्योगों और बाजारों हेतु सूचना, विश्लेषण और समाधान प्रस्तुत करने वाली एक अग्रणी वैश्विक कंपनी है। फिर यहाँ पर आईएचएस मार्केट विश्व भर की अर्थव्यवस्थाओं के प्रमुख उद्योगों और बाजारों हेतु सूचना, विश्लेषण और समाधान प्रस्तुत करने वाली एक अग्रणी वैश्विक कंपनी है। चूँकि औद्योगिक उत्पादन, विनिर्माण और सकल घरेलू उत्पाद से संबंधित आंकड़े काफ़ी देर से आते हैं, ऐसे में ये जो पीएमआई के जो आंकड़े हैं ये अच्छा मदद करता है मार्केट को एनालिसिस करने में। फिर यह औद्योगिक उत्पादन सूचकांक, जिसे हम index of industrial productions IIP कहते हैं, से ये पूरी तरीके से अलग है, जो कि अर्थव्यवस्था में गतिविधि के स्तर को भी दर्शाता है। पीएमआई की तुलना में आईआईपी व्यापक औद्योगिक क्षेत्र को कवर करता है। हालाँकि मानक औद्योगिक उत्पादन सूचकांक की तुलना में पीएमआई अधिक गतिशील माना जाता है। तो दोस्तों हमारा ये जो टॉपिक था यहाँ पर कंप्लीट होता है। फिर हमारा जो अगला टॉपिक है वो है यहाँ पर प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, इसको शॉर्टकट में कहते हैं हम पीएमएमवाई। तो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना है, इसको लॉन्च करने के बाद से इसने बहुत अच्छे कार्य किए हैं कई सेक्टर्स में, कई क्षेत्र में। तो उसमें से कई ऐसे विभाग हैं जहाँ पर इसने समय समय पर अच्छी खासी प्रोत्साहन देने के लिए फंड को यहाँ पर अलोकेट किया है, जिसमें से यहाँ पर गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनीज़ हैं जिसे हम नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज़ कहते हैं, और सूक्ष्म वित्तीय संस्थाएँ जिसे हम माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस कहते हैं। इसके द्वारा यहाँ पर अलग-अलग विभागों के लिए यहाँ पर पैसे का अलोकेशंस किया गया है। तो 14.96 कर, लाख करोड़ रुपए की धनराशि के लिए 28.68 करोड़ की से अधिक ऋण स्वीकृत किए गए हैं यहाँ पर। अगर हम बात करें प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के विषय के बारे में, तो इसका जो शुभारंभ और इसका उद्देश्य था वो ये था कि प्रधानमंत्री मुद्रा योजना अप्रैल 2015 में शुभारंभ किया गया था, इसको लॉन्च किया गया था। यह एक गैर कॉरपोरेट और गैर कृषि लघु सूक्ष्म उद्योगों को 10 लाख तक के ऋण उपलब्ध कराने के लिए यह प्रारंभ किया गया था। मतलब जो व्यक्ति गैर कॉरपोरेट हैं और गैर कृषि से जुड़े हुए हैं, वो किस प्रकार से अगर अपने काम को करना चाहते हैं और उसको पैसे की रिक्वायरमेंट है, तो यह जो योजना थी ये 10 लाख रुपए तक की लोन उपलब्ध कराने में सक्षम थी।
इसके वित्तीय प्रावधान क्या थे? तो मुद्रा है जो कि इसका पूरा नाम अगर हम बात करें तो micro units development and refinance agency limited इसका पूरा नाम था। सरकार द्वारा स्थापित एक वित्तीय संस्था है ये। फिर इसके तहत बैंक, गैर बैंक वित्तीय संस्थाएँ और सूक्ष्म वित्तीय संस्थाएँ और विभिन्न वित्तीय संस्थानों के माध्यम से non corporate small business sector को वित्त पोषित किया जाना था। ये मुद्रा जो स्कीम थी इसके धर सीधे सूक्ष्म उद्योगियों और व्यक्तियों को उधार नहीं देता था। ये ये क्या करता था, ये उन व्यक्तियों को उधार नहीं देता था जो कि किसी न किसी बिज़नेस में इन्वॉल्व है, ये उनको प्रोवाइड कराता था जो कोई बिज़नेस नहीं है उनके पास और कुछ शुरू करना चाहते हैं। इसमें जो योजना है मुद्रा, इसमें तीन प्रकार की श्रेणियों को यहाँ पर बनाया गया है लोन के लिए। तो मुद्रा की जो तीन श्रेणी श्रेणियाँ हैं, पहले का नाम है यहाँ पर शिशु, दूसरे का नाम है किशोर और तीसरे का नाम है तरुण। इन तीनों को पैसा देने के लिए यहाँ पर अलग-अलग श्रेणी बनाई गई है। तो जो शिशु श्रेणी है उसमें पचास हज़ार रुपये तक के यहाँ पर ऋण उपलब्ध कराया जाता है और किशोर श्रेणी में पचास हज़ार से लेकर के पाँच लाख तक का ऋण उपलब्ध कराया जाता है और तरुण जो है उसमें पाँच लाख से लेकर के दस लाख तक के लोन उपलब्ध कराए जाते हैं। इस योजना के तहत दिया जाने वाला ऋण संपार्श्विक मुक्त ऋण होता है, मतलब यहाँ पर कोलेट्रल फ्री लोन्स होते हैं यहाँ पर इस योजना के तहत दिए गए लोन। फिर यहाँ पर अगर इस योजना की उपलब्धियों की अगर हम बात करें तो मुद्रा योजना में समाज से वंचित वर्ग जैसे कि उद्यमी महिला, S C S T, O B C, उधारकर्ता, अल्पसंख्यक समुदाय के वे लोग जो उधारकर्ता हैं और आदि जो लोग होते हैं, इनको यहाँ पर ऋण उपलब्ध कराने में यह योजना सक्षम रही है। साथ ही इसके तहत नए उद्यमियों पर भी ध्यान केंद्रित किया गया। बाद में श्रम और रोजगार मंत्रालय द्वारा किए गए सर्वेक्षण के अनुसार प्रधानमंत्री मुद्रा योजना ने वर्ष 2015 से लेकर के 2018 तक एक दशमलव एक दो करोड़ कुल अतिरिक्त रोजगार सृजन करने में सहायता की है। फिर रोजगार में हुई अनुमानित वृद्धि के अनुसार एक दशमलव एक दो करोड़ से में 69 लाख महिलाएं हैं, मतलब इसमें महिलाओं को ज़्यादा मात्रा में लोन दिया गया प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत। तो दोस्तों ये भी हमारा टॉपिक कंप्लीट हो गया। अब हमने जो तीनों टॉपिक पढ़े हैं उससे संबंधित कुछ प्रश्न पूछेंगे और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने यदि पूरे लेक्चर को ध्यानपूर्वक सुना है तो डेफिनेटली इन सभी सवालों के जवाब आप बहुत अच्छे तरीके से देंगे। तो पहला क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन से फंसे भारतीय नागरिकों को भारत लाने के लिए नौसेना ने ऑपरेशन समुद्र सेतु कब लॉन्च किया था? ये पहले एडिशन की बात की जा रही है। दूसरा प्रश्न है, ऑपरेशन समुद्र सेतु में कौन-कौन से नौसेना पोत ने भाग लिया था? ठीक है। तीसरा प्रश्न है, किस देश में फंसे भारतीय नागरिकों को भारत लाने के लिए ऑपरेशन सुकून लॉन्च किया गया था और किस वर्ष में किया गया था?
चौथा क्वेश्चन है, यमन में फंसे भारतीय नागरिकों को भारत लाने के लिए ऑपरेशन राहत किस वर्ष लॉन्च किया गया था? अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना कब लॉन्च की गई थी? फिर आपका अंतिम प्रश्न है आज का कि प्रधानमंत्री मुद्रा योजना में लोन की किशोर श्रेणी में कितना ऋण दिया जाता है? तो दोस्तों यहाँ पर छः क्वेश्चन से छः क्वेश्चंस के आप लोगों को जवाब कमेंट सेक्शन में देना है ताकि मुझे पता चले कि आप लोगों ने कितने अच्छे तरीके से इस लेक्चर को सुना है। यदि आप जवाब देने में सक्षम नहीं होते हैं तो फिर से जवाब दीजिए, फिर से जवाब देने के लिए आपको फिर से लेक्चर देखना होगा, तो पुनः देखिए, स्पीड बढ़ा करके देखिए और जवाब दीजिए।
दोस्तों, इस वीडियो को यदि आप फेसबुक पर देख रहे हैं, यूट्यूब पर देख रहे हैं, इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं, जहां भी देख रहे हैं, आप इस वीडियो के लिंक को अपने दोस्तों के साथ वाइडली शेयर करिए। इसमें जो क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं उसके जवाब दीजिए ताकि आपको पता चले कि आपने कितने केयरफुल तरीके से इस पूरे लेसन को सुना सुना है। और इसके साथ साथ मैं आपको एक और जानकारी देना चाहता हूँ कि जो हमारा पेज है इंस्टाग्राम पर WisdomHub Study, उसके स्टोरीज़ में डेली मैं करंट अफेयर के क्वेश्चंस डालता हूँ जो कि बहुत डिफर होते हैं। उनको जा कर के आप अटेंड करिए और देखिए कि आपको कितने क्वेश्चंस आते हैं। उन सभी के लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा ताकि आप लोगों की जो तैयारी है वो और भी अच्छे तरीके से चल सके, चेक एंड बैलेंस के तरीके से। चलिए फिर से मुलाकात होगी। हैव ए गुड डे। जय हिंद, जय भारत।